आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के Model Set 4 को पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर हम लोग इकोनॉमिक्स के Complete Solution को देखेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 37 क्या है कि इनमें से कौन तृतीयक क्षेत्रक से संबंधित है। देखिए ये जो आपका क्षेत्रक वाला है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसलिए आप क्षेत्रक को बहुत ही अच्छे तरीके से कर लीजिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया और बताना कि आपको कौन सा ये तृतीयक क्षेत्रक से संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि देखिए तृतीयक क्षेत्रक को हम लोग सेवा क्षेत्रक भी बोलते हैं और बैंक क्या है, बैंक से तो हमें सेवा ही प्राप्त होता है ना, मतलब ये जो बैंक सेवाएं हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं, तो तृतीयक क्षेत्रक के अंतर्गत आते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और देखिए अभी तक मैंने आपको साइंस का Complete Solution बता दिया है और हिस्ट्री और आपका भूगोल और नागरिक शास्त्र भी मैंने आपको बता दिया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहां पर जाकर आप देख सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 क्या है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो जो विश्व व्यापार संगठन है इसका मुख्यालय स्थित है जेनेवा में, ठीक है, जेनेवा। क्लियर है, समझ में आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 39 देखिए क्या है कि ऋण के औपचारिक स्रोतों में शामिल नहीं है। देखिए ऋण का दो प्रकार का स्रोत होता है, एक होता है औपचारिक ऋण और एक होता है अनौपचारिक ऋण। औपचारिक ऋण मतलब क्या, जिस ऋण को हम लोग बैंक के द्वारा लेते हैं, मतलब जिसको हम लोग मतलब अच्छे तरीके से जैसे कागज कागज पत्र के आधार से लेते हैं, बैंक के द्वारा लेते हैं, किसी सहकारी समिति के पास लेते हैं, तो उस प्रकार के ऋण को हम लोग औपचारिक ऋण बोलते हैं। और जो किसी साहूकार या फिर किसी व्यापारी के पास लेते हैं उसे हम लोग अनौपचारिक ऋण कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो क्वेश्चन है क्या है कि ऋण के औपचारिक स्रोतों में शामिल नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नियोक्ता, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, नियोक्ता। नियोक्ता क्या है, ये ऋण के अनौपचारिक स्रोत है, औपचारिक स्रोत नहीं है। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 40 क्या है कि भारत में बैंक कुल जमा राशि का कितना प्रतिशत नकद के रूप में अपने पास रखते हैं। मतलब जो बैंक है, मान के चलिए कि आप बैंक में जितना भी पैसा जमा करेंगे तो बैंक क्या करता है, अपने पास कुछ पैसा रखता है। तो कितना प्रतिशत कितना प्रतिशत पैसा अपने पास रखता है, तो आप याद रखिएगा पंद्रह प्रतिशत, ठीक है। पंद्रह प्रतिशत पैसा क्या करता है, अपने पास रखता है, और बाकी पैसा क्या करता है बताइए, तो बाकी पैसा बाकी पैसा क्या करता है, कोई दूसरे आदमी को ऋण के रूप में दे देता है, लोन के रूप में दे देता है, और बैंक इधर से भी कमाता है और उधर से भी कमाता है। बात समझ में आया। बैंक में हम लोग जितना भी रुपया जमा करेंगे, जितना भी पैसा जमा करेंगे, बैंक क्या करेगा, पंद्रह प्रतिशत अपने पास रखेगा। पंद्रह प्रतिशत पैसा अपने पास इसीलिए रखता है, मान के चलिए किसी को जरूरत पड़ जाए, किसी को पैसा देना है, क्योंकि बहुत सारे आदमी देखेंगे बैंक से पैसा लेते भी है, बहुत सारे आदमी बैंक को पैसा देते भी है, तो जिन्हें बैंक से पैसा लेना है अगर वो अपने पास कुछ पैसा नहीं रखेंगे तो पैसा देंगे कैसे, तो इसलिए बैंक पंद्रह प्रतिशत पैसा अपने पास रखते हैं और बाद बाकी पैसा क्या करते हैं, दूसरे को ऋण के रूप में दे देते हैं, जिससे उन्हें और बेनिफिट होता है।
क्वेश्चन नंबर 41 क्या है कि फोर्ड मोटर्स नामक कंपनी भारत में कब आई? तो ये जो फोर्ड मोटर्स है ये भारत कब आई थी? आपको याद होगा उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पंचानवे। क्वेश्चन नंबर 42 क्या है कि डिजाइन या चित्र तैयार करने का काम किससे की जाती है? ई बैंकिंग से भी नहीं होता है, पेजर से भी नहीं होता है, किससे होता है? कंप्यूटर से होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या होगा? कंप्यूटर। क्लियर है? आगे बात करें, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 43, 43 क्या है कि विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया यहाँ पर दी, यहाँ पर एक खाली स्थान है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा क्या होगा? वैश्वीकरण। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वैश्वीकरण होगा। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, यहाँ पर खाली स्थान है, क्षेत्र के श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते हैं। तो जो तृतीय क्षेत्र के जो श्रमिक होते हैं ये वस्तुओं का उत्पादन नहीं करता है, क्योंकि तृतीय क्षेत्र का संबंध किससे होता है? सेवा क्षेत्र से, मतलब ये इससे एक सेवा क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी वस्तु का उत्पादन नहीं होता है, बल्कि प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र दोनों में वस्तुओं का उत्पादन होता है, लेकिन तृतीय क्षेत्र में वस्तुओं का उत्पादन नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 45 क्या है देखिए कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां अतिरिक्त निवेश के लिए यहाँ पर एक खाली स्थान है प्रदान कर सकती है, ऋण या फिर धन। तो इसका जो आंसर होगा, इसके आंसर को आप नीचे कमेंट बॉक्स पे देंगे, ठीक है। इसका आंसर अभी मैं आपको नहीं बता रहा हूं, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है, आप नीचे कमेंट बॉक्स पे इसका आंसर दीजिएगा। क्लियर है? आगे बात करें, तो चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 46 जो कि 2 नंबर का है। क्या है देखिए कि कृषि एवं सहायक क्षेत्रक किसे कहा जाता है। देखिए पहला बात, जो कृषि क्षेत्रक है और सहायक क्षेत्रक है, ये दोनों एक ही चीज है, ठीक है। यहाँ पर शायद क्वेश्चन में कुछ मिसप्रिंट हुआ होगा, यहाँ पर एवं नहीं देना चाहिए था क्योंकि कृषि क्षेत्रक सहायक क्षेत्रक दोनों एक ही है। इसका आंसर देखिए कि वह क्षेत्रक है जिसमें प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करके वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, इसे कृषि व सहायक क्षेत्रक भी कहा जाता है। बात समझ में आया? मतलब इस क्षेत्र में क्या होता है, कोई भी कोई भी मतलब जो प्राकृतिक संसाधन है इसका उपयोग करके वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, इसे हम लोग कृषि व सहायक क्षेत्र कहते हैं। और देखिए इसे हम लोग प्राथमिक क्षेत्र भी बोलते हैं। ये रहा इसका सही आंसर, समझ में आया? इसमें क्या होता है, प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करके वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 47, प्रच्छन्न बेरोजगारी किसे कहते हैं? तो चलिए देखिए प्रच्छन्न बेरोजगारी, तो प्रच्छन्न बेरोजगारी एक ऐसी बेरोजगारी है जिसमें कोई आदमी काम तो करता है परंतु उनका कमाई शून्य के बराबर होता है। बात समझ में आया? इसमें आदमी काम तो करेगा लेकिन उनका जो इनकम होगा एकदम जीरो के बराबर होता है। अर्थात व्यक्ति काम तो करता है परंतु ये असल में बेरोजगार होते हैं। बात समझ में आया? मतलब इसमें आदमी काम तो करते हैं लेकिन वो एक्चुअल में बेरोजगार होते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में पाए जाते हैं। इस प्रकार के बेरोजगारी में हम यह पता नहीं कर सकते हैं कि कितने लोग बेरोजगार हैं। इस प्रकार के बेरोजगारी में किसी काम को करने के लिए आवश्यकता से अधिक संख्या में लोग लगे होते हैं। लैंग्वेज बहुत ही सिंपल है, अगर आप एक बार पढ़ेंगे तो आपका याद हो जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि विकास में ऋण की भूमिका का विश्लेषण कीजिए। मतलब विकास, कोई भी विकास करना है या फिर आर्थिक विकास हमको अगर करना है तो इसमें ऋण, जो ऋण है, लोन है, उसका क्या रोल है, चलिए इस चीज को देख लेते हैं। तो किसान ऋण लेकर अपने उत्पादन को बढ़ाते हैं, जिससे देश में खाद्य पदार्थों की पूर्ति होती है। बात समझ में आया? किसान क्या करते हैं, ऋण लेते हैं, ऋण लेकर अपने उत्पादन को बढ़ाते हैं, जिससे देश में खाद्य पदार्थों की आपूर्ति होती है। विद्यार्थी ऋण लेकर अपने उच्च शिक्षा को पूरा करते हैं। विद्यार्थी क्या करते हैं, ऋण लेकर अपने जो आगे का पढ़ाई है, जो हायर एजुकेशन है, उसको पूरा करते हैं। छोटे और बड़े उद्योगपति ऋण लेकर अपने उद्योगों को बढ़ाते हैं। छोटे और बड़े उद्योगपति क्या करते हैं, ऋण लेकर अपने उद्योगों को बढ़ाते हैं। आम जनता भी छोटी छोटी मोटी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बैंक से ऋण लेते हैं। बहुत सारे लोग मकान और गाड़ी खरीदने के लिए भी बैंक से ऋण लेते हैं। अधिकतर व्यापारी ऋण लेकर अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाते हैं और नए नए कारखाने खोलते हैं। बात समझ में आया? तो यही था विकास में ऋण की भूमिका। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। और ये क्वेश्चन और यानी कि अथवा में है। क्या है क्वेश्चन कि श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों की कैसे मदद करेगा? या फिर ये जो क्वेश्चन है देखिए कुछ इस प्रकार से लिखा गया है, मतलब वही चीज है, ठीक है। श्रम मतलब क्या होता है, जो मजदूरी। श्रम कानूनों में लचीलापन मतलब क्या होता है, जिसे ढीला डाला, जिसको बोलते हैं ढीला डाला, ठीक है। तो श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करेगा, देखिए इस चीज को। तो सरकार ने विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए श्रम कानूनों में लचीलेपन की अनुमति दी है। अब नियमित आधार पर श्रमिकों को रोजगार देने के बजाय कंपनियां में जब काम का अधिक दबाव होता है तो लोचदार ढंग से छोटी अवधि के लिए श्रमिकों को कार्य पर रख, कार्य पर रखती है। बात समझ में आया, क्या बताया जा रहा है, ध्यान से सुनिए। देखिए आजकल मतलब सरकार एक ऐसा कानून बना दिया गया है, मतलब वही बोला कि श्रम कानूनों में लचीलापन, तो ये सरकार ने क्या किया है, विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए श्रम कानूनों में ये जो लचीलेपन है इसको मतलब जारी किया है। यहाँ पर क्या होता है, जैसे कि मान के चलिए कोई भी लेबर है, उसको रेगुलरली बल्कि किसी भी कंपनी में काम नहीं दिया जाता है, बल्कि किस टाइम काम दिया जाएगा, जिस टाइम उसके कंपनी में ज़्यादा काम होगा, किसी टाइम में किसी सीजन में, तो उसी टाइम दिया जाता है। जैसे कंपनियां मजदूरों को कम मजदूरी देकर केवल उसी मौसम में रखती है जब उन्हें उनकी बहुत आवश्यकता होती है। कंपनी की श्रम लगातार लागत में कटौती करने के लिए ऐसा किया जाता है। जैसे कंपनी की श्रम का जो लागत है, जैसे कि मान के चलिए अगर हम 10 लेबर, जैसे कि मान के चलिए, देखिए एक मौसम है, मान के चलिए कि जो जनवरी का जो महीना है, मान लेते हैं कि जनवरी का जो महीना है इस टाइम मेरा कंपनी अच्छा खासा चलता है। अब जनवरी महीना में मेरा कंपनी अच्छा खासा चलता है तो जनवरी में हमें अधिक श्रमिक का आवश्यकता होगा। अब फरवरी मार्च ये सब में अच्छा खासा नहीं चलता है, तब अगर हम लोग ज़्यादा लेबर रखेंगे तो मुझे ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। तो इसी ये जो ज़्यादा पैसा लग रहा है ना, इसी को कम करने के लिए ही ये कानून बनाया गया है। बात समझ में आया? तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि ऋण के औपचारिक और अनौपचारिक स्रोतों में क्या अंतर है। ये क्वेश्चन 5 नंबर का है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं इसके आंसर को। देखिए औपचारिक ऋण पहले बात कर लेते हैं। तो बैंक द्वारा जो ऋण लिया जाता है उसे औपचारिक ऋण कहते हैं। औपचारिक ऋण लेने के लिए हमें गारंटेड की जरूरत पड़ती है। बात समझ में आया? अगर आपको औपचारिक ऋण लेना है तो आपको गारंटेड लगेगा। औपचारिक ऋण सरकार द्वारा पंजीकृत होती है, मतलब ये सरकार द्वारा रजिस्टर्ड होते हैं। औपचारिक ऋण लेने के लिए हमें बहुत सारे कागज पत्र की आवश्यकता होती है। ठीक है, आगे बात करें। औपचारिक ऋण का मकसद लाभ कमाने के साथ साथ सामाजिक कल्याण भी है। इसमें कोई विशेष शर्त नहीं होता है। औपचारिक ऋण के स्रोतों के कामकाज पर आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नजर रखती है। समझ में आया? आगे देखिए, अनौपचारिक ऋण के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। साहूकार अथवा व्यापारी के पास जो ऋण लिया जाता है उसे अनौपचारिक ऋण कहते हैं। अनौपचारिक ऋण लेने के लिए हमें गारंटीड की जरूरत नहीं पड़ती है। अनौपचारिक ऋण सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं होती है। अनौपचारिक ऋण में सूद यानी कि ब्याज अधिक होता है। अनौपचारिक ऋण लेने के लिए हमें कागज पत्र की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आगे देखिए, अनौपचारिक ऋण का मकसद लाभ कमाना है, इसमें केवल लाभ कमाना है। इसमें विशेष शर्त होता है। अनौपचारिक ऋण के शर्तों के कामकाज पर कोई संस्था नजर नहीं रखती है। जैसे कि औपचारिक में रखता है ना RBI, reserve bank of India, इसमें किसी भी प्रकार का कोई संस्था इसमें नजर नहीं रखता है। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन जो कि हमारा लास्ट है, ये अथवा में है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई जो है अन्य बैंकों की गतिविधियों पर किस तरह नजर रखता है, यह जरूरी क्यों है? तो चलिए देखते हैं इसके आंसर को। तो भारतीय रिजर्व बैंक अन्य बैंकों पर निम्न प्रकार से नजर रखता है। कोई बैंक ग्राहकों का शोषण करता है कि नहीं, इस बात का ध्यान आरबीआई रखता है। मान के चलिए कोई कस्टमर है, कोई ग्राहक है, बैंक मान के चलिए उसका शोषण कर रहा है, उससे ज़्यादा पैसा ऐंठ रहा है, ज़्यादा उससे मतलब सूद ले रहा है, तो ये सब के ऊपर कौन नज़र रखता है? तो आरबीआई। हर बैंक अपने पास पूंजी के रूप में एक न्यूनतम राशि रखता है। आरबीआई इस बात पर ध्यान रखता है कि प्रत्येक बैंक के पास न्यूनतम राशि है या नहीं, मतलब आरबीआई ये भी काम करता है। चलिए आगे देखिए, आरबीआई इस बात पर ध्यान रखता है कि बैंक लाभ कमाने के चक्कर में व्यापारियों को ऋण दे रहा है या छोटे-छोटे किसानों को। मतलब आरबीआई ये भी ध्यान रखता है कि बैंक ऋण कम ऋण मतलब बैंक लाभ कमाने के चलते केवल और केवल व्यापारियों को ही लोन दे रहा है या फिर छोटे-छोटे किसानों को भी लोन दे रहा है। आप देखिए कि व्यापारी का जो ऋण होता है, मतलब बिजनेस लोन जो होता है, उसका सूद थोड़ा ज़्यादा होता है और जो किसान का जो लोन होता है उसमें सूद थोड़ा कम होता है। मतलब व्यापारी को ऋण देने से बैंक को ज़्यादा लाभ होता है और किसान को मतलब ऋण देने से बैंक को कम लाभ होता है, इसलिए इसके ऊपर भी आरबीआई ध्यान रखता है। आरबीआई अन्य बैंकों से हमेशा जानकारी लेता है कि वह किसे लोन दिया है और किसे नहीं। ठीक है, आरबीआई समय समय पर सभी बैंकों से सूद के बारे में पूछता है ताकि कोई व्यक्ति ठगा ना जाए। बात समझ में आया? बहुत सारे बैंक मनमानी काम करते हैं, इसलिए आरबीआई इन बैंकों पर नजर रखता है ताकि किसी व्यक्ति को परेशान होना ना पड़े। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। तो ठीक है, यहाँ पर हमारा सोशल साइंस खत्म हो गया। मैंने आपको सोशल साइंस का कंप्लीट सॉल्यूशन बता दिया, साइंस भी बता दिया, social Science भी बता दिया, और एक एक करके मैं बहुत ही जल्द सारे मतलब मॉडल सेट में जितने भी मतलब सब्जेक्ट है सबके सॉल्यूशन को बताऊंगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.